Asslamualeikum। आज हम आपके साथ veg manchurian की रेसिपी शेयर करेंगे, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो veg manchurian बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने ये एक फूल गोभी ली है, जिसे हमने चॉपर में फाइन इस तरह से चॉप कर लिया है। आधी गाजर ली है, उसे भी इसी तरह से चॉप किया है। सब्जियाँ एकदम बारीक कटी होनी चाहिए। एक शिमला मिर्च ली है, इसे भी इसी तरह से किया है हमने। नमक ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून यहाँ पर हमने काली मिर्च ली है, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब ये कॉर्नफ्लावर लिया है हमने टू टेबल स्पून, ये भी हम ऐड करेंगे। जितना हमने कॉर्नफ्लावर लिया है उतना ही हमें मैदा लेना है। बस इस तरह से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका हमें एक डो तैयार कर लेना है। अब हम चिली सॉस तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर टमाटो सॉस ली है। बस इतनी काफ़ी है। वन टीस्पून यहाँ पर हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है। थोड़ा सा इसमें हम नमक ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि सॉस जो ली है हमने, टमाटो सॉस जो ली है उसमें भी नमक होता है, तो आप बहुत देखकर नमक इस्तेमाल करिएगा। बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमारी रेड चिली सॉस तैयार है। अब जो हमने बैटर तैयार किया है वन टीस्पून इसमें हम ऐड करेंगे, जिससे इसमें एक बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अब इसे अच्छे से हाथ से मिक्स करेंगे। इसमें हमने देखी बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है, लेकिन नमक ऐड होने के बाद जो सब्जियों का पानी होता है वो काफ़ी हद तक रिलीज़ हो जाता है, जिससे ये थोड़ा सा सॉगी हो जाएगा। तो अगर आपको ज़रूरत लगे तो इसमें थोड़ा सा मैदा या कॉर्नफ्लावर आप और ऐड कर सकते हैं। हमें ज़रूरत लग रही है तो हम इसमें थोड़ा सा और ऐड करेंगे। बस अब इसकी छोटी-छोटी सी हम बॉल्स एकदम से तैयार करेंगे। हाथ पर थोड़ा सा हमने तेल लगा लिया है। बस इस तरह से बहुत छोटी-छोटी सी बॉल्स हम इसकी एक साथ तैयार कर लेंगे। एक तरफ हमने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इन सारी बॉल्स को हम फ्राई करेंगे।
अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। तो देखिए बस सारे बॉल्स इसी तरह से तैयार कर लेंगे और एक तरफ हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तेल को हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर गरम किया है। अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो बॉल्स पे बाहर तो कलर आ जाएगा, लेकिन ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी, तो इसलिए आप मीडियम फ्लेम पर ही तेल गरम कीजिएगा। इस तरह से सारी बॉल्स हम इसमें डाल देंगे। एकदम से इन्हें टच नहीं करेंगे, थोड़ी देर जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएंगे उसके बाद हम इनकी साइड चेंज करके फ्राई करेंगे। बस इस तरह से धीरे धीरे से हम इसकी साइड चेंज करेंगे और हल्का सा कलर आएगा तब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि हम इसे एक बार फिर से फ्राई करेंगे। तो देखिए कलर आ चुका है, ये एकदम लाइट ब्राउन है अभी। जब एक बार हम फिर इस तेल गरम करेंगे और इन्हें फ्राई करेंगे। तो देखिए तेल अब अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इन्हें दोबारा से फ्राई करेंगे। जब तक इनमें बहुत ही अच्छा खूबसूरत सा कलर नहीं आएगा और ये अच्छे से अंदर से भी सिक जाएंगे तब तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। इस तरह से दोबारा से इन्हें फ्राई करने से बॉल्स जो हैं एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होंगी। तो देखिए अच्छा सा कलर आ चुका है। अब हम सारी बॉल्स को निकाल लेंगे और इनकी सॉस तैयार करेंगे। अब हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसमें हम बहुत थोड़ा सा टू टीस्पून के बराबर हम तेल डाल दिया है हमने और इसे गरम करेंगे। तो देखिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हमने फाइन कट किया हुआ एक टुकड़ा अदरक का लिया है, छोटा ही लिया है, ज़्यादा बड़ा नहीं लिया है, वो भी ऐड करेंगे। ये हमने लहसुन ऐड कर दिया है। दो तीन हमने हरी मिर्च ली है, वो भी इसमें ऐड करेंगे।
एक छोटे साइज़ की हमने प्याज ली है, उसे भी हमने फाइन कट किया है, वो भी इसमें ऐड करेंगे, हल्का सा फ्राई करेंगे। इस टाइम पर गैस की फ्लेम जो है हमें हाई रखनी है, क्योंकि हमें सब्जियों को एकदम क्रंची रखना है। आधी हमने शिमला मिर्च को इस तरह से हमने जूलियन कट किया है। एक छोटे साइज़ का टमाटर लिया है, उसे ऐसे ही रफली चॉप किया है। टमाटर ज़रूर उसे ऐड कीजिएगा, इसमें बहुत ही अच्छा टैंगी सा फ्लेवर ये देगा। अभी हमने हरी प्याज इसमें ऐड की है। थोड़ी सी हमने गाजर भी इसमें ऐड की है। सब्ज़ियाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून ये हमने काली मिर्च ली है। वन टीस्पून हमने इसमें सोया सॉस ऐड की है। अब थोड़ा सा पानी ऐड किया है और मसाला अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा। अब जो हमने रेड चिली सॉस तैयार की थी, जो बची हुई सॉस थी, वो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इसे इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमने थोड़ा सा इसमें नमक ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। पहले आप इसे थोड़ा सा टेस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है। तो देखिए, बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है। ये हमने वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर को थोड़े से पानी में एक घोल सा तैयार करके इसमें ऐड कर दिया है, जिससे ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा और एकदम ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा। तो ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। ये हमने कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा। बस एक दो मिनट के लिए थोड़ा सा हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है, थोड़ा सा और पकाएँगे और जो बॉल्स हमने बनाकर तैयार की हैं वो भी इसमें ऐड कर देंगे।
अब अच्छे से सारी बॉल्स को हम कोट कर देंगे। अब इसमें एक अच्छा सा टैंगी सा फ्लेवर देने के लिए हम इसमें वाइट विनेगर ऐड करेंगे। ये हमने थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और हरी प्याज इसमें ऐड की है। तो देखिए विनेगर भी हमने ऐड कर दिया है, इससे इसमें बहुत ही अच्छा टैंगी सा फ्लेवर आएगा। और अब बस बॉल्स जो हैं एकदम तैयार हैं। बहुत ही tasty veg manchurian बनकर तैयार हुआ है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसे डिश आउट करते हैं। तो लीजिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।